नमस्कार, Apka Akhbar के YouTube चैनल पर आपका स्वागत है। मैं हूं प्रदीप सिंह। आज holi है, तो holi की आप सब लोगों को बहुत बहुत शुभकामनाएं। जो मुझसे उम्र में बड़े हैं उनको सादर चरण स्पर्श, जो समवयस्क हैं उनको नमस्ते, और जो मुझसे उम्र में छोटे हैं उन सब लोगों को मेरा आशीर्वाद। तो holi का त्यौहार ऐसा है सनातन धर्म में, हिंदू धर्म में, जो लाखों साल से मनाया जा रहा है। जो जितनी जानकारी उपलब्ध है उसके हिसाब से लगभग उनतालीस लाख साल से। और ये एकमात्र ऐसा त्यौहार है। वैसे जो मान्यता है हिंदू धर्म में वो ये है कि हर युग के साथ बाकी सब चीज़ें ख़त्म हो जाती हैं, नए सिरे से शुरू होती हैं। लेकिन ये सतयुग में शुरू हुआ और कलयुग तक चल रहा है। तो ये युग को पार करके आने वाला त्यौहार है। ये भगवान राम के समय में भी था, द्वापर में भी था, और उसके बाद भगवान कृष्ण के समय सतयुग में भी था। तो द्वापर सतयुग से लेकर अभी तक कलयुग तक ये चल रहा है holi का त्यौहार। इसलिए इसके खिलाफ जब भी कोशिश होती है इसको बुरा बताने की, इसको रोकने की, पानी की समस्या, पर्यावरण की समस्या, दरअसल वो holi पर नहीं, सनातन धर्म पर चोट होती है। सनातन धर्म के खिलाफ जो है, जो लोग हैं उनका ये षड्यंत्र है। सीधे हमला करने की बजाय परोक्ष रूप से हमला करते हैं कि पानी वेस्ट नहीं करना चाहिए, पर्यावरण का ख्याल रखना चाहिए। सारा पर्यावरण और पानी की चिंता सिर्फ एक दिन, साल में एक दिन आने वाले त्यौहार पर होती है। तो ऐसी बातों पर कतई ध्यान न दीजिए। holi मनाइए, खूब जम कर मनाइए, बच्चों को बिल्कुल न रोकिए। जितना हुड़दंग कर सकते हो, जितना holi खेल सकते हो, उनको जी भर के खेलने दीजिए। ये ये उनके बचपन की ये यादें उनके आखिरी समय तक उनको याद रहेंगी। अपने साथियों को किस्सा सुनाएंगे, अपने बच्चों को, अपने नाती पोतों को किस्से सुनाएंगे ये holi के कि कैसे हमने holi खेली थी। इसलिए बिना किसी संकोच के holi खेलिए। अब मैंने कल रात में वादा किया था होलिका के बारे में एक कथा बताने के लिए। तो होलिका के बारे में हिरण्यकश्यप, होलिका और प्रहलाद की कथा तो आपको पता है, तो उसको दोहराऊंगा नहीं। दो और कथाएं हैं। एक कथा है कैसे ये होलिका शुरू हुई, वो है कि भगवान शिव जो है तपस्या में लीन थे। माँ पार्वती उनसे शादी करना चाहती थी, बड़ी कोशिश कर रही थी, लेकिन भगवान तपस्या में इतने लीन थे कि उधर ध्यान ही नहीं दे रहे थे। तो माँ पार्वती की समस्या देखकर दिल पसीजा कामदेव का, उन्होंने भगवान शिव पर पुष्प बाण चला दिया और उनकी तपस्या भंग हो गई। तपस्या भंग होने से भगवान शिव इतने क्रुद्ध हुए कि तीसरा नेत्र खोल दिया, कामदेव भस्म हो गए। तो कामदेव की पत्नी रति, उन्होंने भगवान शिव से प्रार्थना की कि आपने हमारे पति को भस्म किया है और आप ही जीवित कीजिए। भगवान शिव दूसरा दिन, जिस दिन भस्म किया उसके दूसरे दिन रति ने ये गुहार लगाई, तो तब तक भगवान का, आप भगवान शिव को जानते हैं, जितने जल्दी क्रुद्ध हो जाते हैं उतनी जल्दी शांत भी हो जाते हैं, इसीलिए भोले बाबा कहा गया है उनको, भोले भंडारी कहा गया है। तो उनका गुस्सा शांत हो गया था, उन्होंने कामदेव को जीवित कर दिया। तब से जिस दिन कामदेव को भस्म किया उस दिन होलिका जलाई जाती है, और जिस दिन उन्होंने कामदेव को जीवन दान दिया, जीवित किया, उस दिन से होली खेली जाती है। और शायद मुझे पता नहीं है इसके बारे में, मैंने पता करने की कोशिश भी नहीं की, अभी आपसे बोलते बोलते ध्यान में आया कि ये जो गीत बना है, जो भगवान शिव मसाने में होली खेलते हैं, यानी श्मशान में जो होली खेलते हैं, शायद उसका भी उससे कोई जुड़ाव हो, लेकिन निश्चित रूप से नहीं कह सकता। इसके बारे में आप भी पता कीजिएगा, मैं भी पता करूंगा, तो अगली होली पर इसके बारे में जो पता चलेगा वो आपको बताऊंगा। दूसरा एक किस्सा है महाभारत काल का। भगवान कृष्ण ने युधिष्ठिर को कथा बताई कि भगवान राम के वंशज रघु, रघु के समय में एक असुर महिला थी जिसको वरदान था कि इसको जल्दी मारा नहीं जा सकता। उसको किस तरह से मारा जा सकता है इसका उपाय बताया गुरु वशिष्ठ ने। उसने काफ़ी आतंक मचा रखा था। गुरु वशिष्ठ ने जो उपाय बताया उसके जरिए उसको मारा गया, और मारा गया जिस दिन, उसी दिन से होलिका जलाई जाती है बुराई पर अच्छाई की जीत के लिए। इस तरह से बहुत सी पौराणिक कथाएं हैं, लेकिन ये दो कथाएं प्रमुख रूप से सामने आती हैं। लेकिन होलिका, हिरण्यकश्यप और प्रहलाद की कहानी सबसे ज़्यादा प्रचलित है, सबसे ज़्यादा मान्यता है उसकी। तो ये है होलिका की कहानी। लेकिन होली जो है वो उसका जुड़ाव है वसंत ऋतु से। वसंत ऋतु के बारे में हमारे कवियों ने इतना कुछ लिखा है, ख़ास तौर से कालिदास ने। कालिदास ने तो ऋतु संहार में जो है सभी ऋतुओं के बारे में लिखा है, उस सर्वम प्रिय चारुतम वसंते, यानी प्रिय वसंत में सब कुछ मनोरम है। ये ऐसा मौसम होता है इस समय, ऐसा मौका होता है, ये साल के दो महीने ऐसे होते हैं जिसमें हमारा जो वर्जनात्मक समाज है, बहुत सारी सामाजिक वर्जनाएं हैं, वो सारी वर्जनाएं टूट जाती हैं। होली के समय युवा, बच्चे और बूढ़े, मतलब उम्र का अंतर ख़त्म हो जाता है। सामाजिक प्रतिष्ठा का, समाज में किसका क्या पद है, क्या स्थान है, इसका अंतर ख़त्म हो जाता है। जाति का अंतर ख़त्म हो जाता है। युवा और जो है बच्चे जो है गाँव की बात करें अगर ख़ास तौर से, तो गाँव में घरों के बाहर जिन घरों में नई दुल्हनें आई होती हैं या भाभियाँ होती हैं, वहाँ पर होती थी कहना चाहिए। अब तो धीरे धीरे गाँव से भी ये सब ख़त्म हो गया है। तो बाहर कबीरा और जोगीरा जो है वो गाते थे। उस समय वो एक तरह से कहें कि सॉफ्ट गाली जैसा होता था और उस, उसका कोई बुरा नहीं मानता था, उसकी वजह से कोई लड़ाई झगड़ा नहीं होता था। वो सब कुछ जो है एक तरह से समाज की अनुमति से होता था। तो ऐसा क्यों होता था? समाज जो अनुशासन प्रिय होता है, कोई भी संगठन, उसमें कहीं ना कहीं एक वेंटिलेटर की गुंजाइश रहती है, एक रोशनदान ज़रूर होना चाहिए। रोशनदान ऐसा जिससे जो कुछ इकट्ठा हो गया है वो विस्फोटक ना हो जाए, विस्फोट ना हो उसका, उसके निकलने का रास्ता बना रहे। तो वसंत की शुरुआत हमारे यहाँ वसंत पंचमी से होती है। इसी दिन होलिका गाड़ी जाती थी और अगले डेढ़ महीने होलिका में, होलिका गाड़ी जाने के बाद उसमें खरपतवार पत्ते बच्चे बड़े डालते रहते थे। माना जाता था कि ये होलिका माई का भोजन है, तो कोई ना कोई इस काम को करता ही था, नहीं तो ये माना जाता था कि अगर नहीं किया तो होलिका माई भूखी रह जाएँगी। अब आप देखिए कैसे अपनी परंपराओं को, अपनी संस्कृति को किस तरह से भावनात्मक रूप से कैसे जोड़ा गया। सीधे अगर आपने माँ से जोड़ दिया कि माँ भूखी रहेगी तो भला कौन होगा जो ऐसा होने देगा, कौन होगा जो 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 इसको जानते बूझते करना चाहेगा। एक परंपरा को जीवित रखने के लिए, उसको पीढ़ी दर पीढ़ी आगे चलाने के लिए ये इस तरह की व्यवस्थाएँ, इस तरह की मान्यताएँ स्थापित की गईं। तो ये ये दिन जो है वो मदनोत्सव के रूप में पारंपरिक रूप से मनाया जाता था। पूरा शहर सजता था, नृत्य गान होता था, राज दरबार में इसका आयोजन होता था। वो वो सब धीरे धीरे जो है खत्म हो गया। हमारी संस्कृति का ये जो स्वरूप था वसंत का, वो पूरी तरह से खत्म हो गया। अब वैलेंटाइन डे आ गया है। वैलेंटाइन डे जिसका कुछ लोग विरोध करते हैं, कुछ लोग समर्थन करते हैं। जो विरोध करते हैं उनको मालूम नहीं कि क्यों विरोध कर रहे हैं, जो समर्थन करते हैं उनको मालूम नहीं कि क्यों कर रहे हैं। इस वैलेंटाइन डे से किसी भारतीय का क्या लेना देना, भारतीय संस्कृति से उसका क्या संबंध है, क्यों मनाते हैं वैलेंटाइन डे? आपके यहाँ वैलेंटाइन हुआ था? आपके यहाँ अगर कुछ न हो, जिसके यहाँ इस तरह की सांस्कृतिक परंपराएं, इस तरह की सांस्कृतिक गतिविधियाँ ये ना हो, वो देश या वो समाज मनाए किसी दूसरे से उधार लेकर तो समझ में आता है। जो इतना सुरुचिपूर्ण समाज हो, जो इतना सांस्कृतिक रूप से धनी समाज हो, वो क्यों उधार ले किसी का त्यौहार? और वो वो त्यौहार जिसका इस इस देश की सभ्यता संस्कृति से कोई मेल जोल, कोई जुड़ाव ना हो। लेकिन एक परंपरा चल चुकी है और उस, उससे ज़्यादा ये असर दिखाया है मार्केटिंग ने।
बाजार की अर्थव्यवस्था ने। बाजार ने एक पारंपरिक हिंदू त्यौहार को मार दिया और एक नकली त्यौहार को अपने अपने स्वार्थ के लिए उसका प्रचलन बढ़ा दिया। कवि पद्माकर ने भी वसंत को लेकर लिखा है, बीथिन में, ब्रिज में, नवेलिन में, बेलिन में, बनन में, बागन में बगरे बसंत है। मतलब चारों तरफ वसंत है। और इस दिन जब होली मनाते थे तो मतलब भांग भी खाने पीने की परंपरा थी, और उस उसके अलावा जिस तरह का की वर्जनाएं टूटती थीं उसमें इसीलिए इसको मदनोत्सव के रूप में भी जाना जाता है। देश के बहुत से हिस्सों में मदनोत्सव के रूप में भी मनाया जाता था, उसमें कहीं ना कहीं इसका इसका भी एक पुट रहता था। इसीलिए वसंत ऋतु को ऋतुराज कहा गया है। तो वसंत का जो कुछ अच्छा था, हमारी सांस्कृतिक परंपरा में जो कुछ श्रेष्ठ था, जो भी वरेण्य था, वो सब हमने धीरे धीरे छोड़ दिया, उसको भुला दिया। आधुनिकता की दौड़ में, मॉडर्न कहलाने की चाहत में वो सब छोड़ते गए जो हमारा था, जो हमारी सांस्कृतिक धरोहर थी, जो युगों युगों से चली आ रही थी, उसको हमने छोड़ दिया और ऐसी चीज़ें अपनाई जिनका हमसे कोई लेना देना नहीं है। किसी और का त्यौहार मनाने में कोई हर्ज नहीं है, किसी और के त्यौहार पर खुशी मनाने में कोई हर्ज नहीं है, किसी और के त्यौहार पर किसी को बधाई देने में भी हर्ज नहीं है, लेकिन अपना त्यौहार छोड़कर, अपनी परंपरा छोड़कर, अपनी संस्कृति को भुलाकर ऐसा करना अपराध है, समाज के साथ, देश के साथ, संस्कृति के साथ। तो इस बात को याद रखिए, अपने बच्चों को अपनी संस्कृति के बारे में, अपने समाज के बारे में, अपनी परंपरा के बारे में, अपनी रीतियों के बारे में, रिवाजों के बारे में ज़रूर बताइए। संस्कृति को जीवित रखने का यही एक उपाय होता है कि वो पीढ़ी दर पीढ़ी जो है आगे चलती रहे। अगर आज हम नहीं मनाएंगे तो हम ये अपेक्षा नहीं कर सकते हमारे बच्चे मनाएंगे या इसके बारे में जानेंगे भी। वो बसंत ऋतु भूल जाएंगे, वो होली भूल जाएंगे, होलिका भूल जाएंगे, उनको याद रहेगा तो सिर्फ वैलेंटाइन डे, और उसके लिए वो बच्चे ज़िम्मेदार नहीं होंगे, हम और आप ज़िम्मेदार होंगे। तो एक बार फिर से होली की आप सब लोगों को बहुत बहुत बधाई, शुभकामनाएं। ईश्वर से प्रार्थना है कि आप सबका त्यौहार बहुत हंसी खुशी, प्रसन्नता और खुशी भरे माहौल में बीते। तो आज के अंक में इतना ही, अगले अंक में फिर मिलेंगे किसी नए मुद्दे के साथ। तब तक के लिए अनुमति दीजिए। आपसे अनुरोध है कि ये चैनल देखिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। नमस्कार।